Hello friends, welcome back to my YouTube channel Filmy Ali. मैं हूं आपका दोस्त one and only NaushadAli. तो बॉलीवुड की तरफ से फिर एक नई मूवी का ट्रेलर निकल कर आया है जिसका नाम है mister mummy. लीड रोल में देखने को मिल रहे हैं रितेश देशमुख, जेनेलिया देशमुख और महेश मांजरेकर जैसे कलाकार। अब देखो यार, टाइटल ही कुछ अलग है तो मतलब कॉन्सेप्ट भी कुछ हटके ही होगा। टाइटल है mister mummy और मूवी का ट्रेलर देखने के बाद हमको पता चल रहा है कि रितेश देशमुख जो है वो इस मूवी के अंदर प्रेग्नेंट हो जाते हैं। अब कैसे प्रेग्नेंट हुए और बच्चे को पैदा कैसे करेंगे ये मुझको नहीं पता, ये आपको मूवी देखने के बाद ही पता चलेगा। पर ट्रेलर के अंदर वो प्रेग्नेंट हमको देखने को मिल रहे हैं। बाकी उनकी एक्टिंग, उनके एक्सप्रेशन, उनकी उल जलूल हरकतें जो हमको ट्रेलर के अंदर देखने को मिल रही हैं वो आपके चेहरे पर हल्की फुल्की मुस्कान लेकर आ सकती है। मूवी एक कॉमेडी मूवी होने वाली है, पर अगर मैं ईमानदारी से बोलूँ ये ट्रेलर मुझको पूरी तरह से डिसअपॉइंट करता है, क्योंकि इसके अंदर ना तो अच्छे खासे कुछ वन लाइनर है, ना कुछ ऐसे पंचेस हैं जो आपके चेहरे पर हंसी लेकर आए। हाँ, कुछ एक जोक्स ऐसे हैं जो आपके चेहरे पर हल्की फुल्की मुस्कान लेकर आ सकते हैं। एक दो डबल मीनिंग जोक भी ट्रेलर के अंदर देखने को मिलेंगे। खैर, बॉलीवुड अपनी हरकतों से बाज नहीं आने वाला। बॉलीवुड को समझना चाहिए कि यार जो ये इनका कॉन्सेप्ट था, इसका एक टाइम था जब इस तरह की मूवी चल रही थी, हर कोई कॉमेडी मूवी बना रहा था और ऑडियंस उसको पसंद भी कर रही थी। अब वो टाइम निकल चुका है यार। साउथ इंडस्ट्री की तरफ से इतने अच्छे अच्छे कॉन्सेप्ट आ रहे हैं तो जो ऑडियंस है वो बॉलीवुड से भी उम्मीद करती है कि बॉलीवुड भी कुछ अच्छा कॉन्सेप्ट लेकर आए, कुछ यूनिक लेकर आए। आप यूनिक तो लेकर आ रहे हो पर आदत से मजबूर फिर से उसी कॉमेडी जोनर में घुसे जा रहे हो। यार कॉमेडी से बाहर निकलो, कुछ अलग कुछ हटके करके दिखाओ। कॉन्सेप्ट आपने चलो मान लिया कि यूनिक ही उठाया है, पर घुस तो गई फिर कॉमेडी में। कॉमेडी से बाहर निकलो, कुछ अलग करने की सोचो। रितेश देशमुख एक अच्छे एक्टर हैं और कॉमेडी में उनको एक महारत हासिल है। उनकी जो कॉमिक टाइमिंग है, उनकी जो एक्टिंग है, उनके जो चेहरे के एक्सप्रेशंस हैं, वो आपको किसी भी आप कंडीशन में हो आपको हंसने पर मजबूर कर सकते हैं। मैं मानता हूँ ये चीज़, पर ऑडियंस अब कुछ अलग देखना चाहती है। पर आप कॉमेडी से बाहर निकलना ही नहीं चाह रहे। और रितेश देशमुख इतने अच्छे एक्टर हैं, एक विलन मूवी में हमने उनको देखा था, उनको एक अलग ही अवतार देखा था, पर उसके बाद किसी भी डायरेक्टर ने उनको इस तरह का मौका दिया ही नहीं। हर कोई उनको कॉमेडी की नज़र से ही देखता है, सिर्फ उनको कॉमेडियन वाले रोल ही ऑफर किए जाते हैं। यार इस बंदे के पास टैलेंट का खजाना है, आप इसको जितना तराशना चाहो ये एक अलग ही लेवल का हीरा है। जितना भी तराशोगे इसकी चमक और ज़्यादा बढ़ती जाएगी। पर पता नहीं क्यों कोई भी डायरेक्टर इनको अलग तरह के रोल देना चाहता ही नहीं है। रितेश देशमुख एक अंडररेटेड एक्टर है जिसको अगर किसी ने तराश दिया ना तो ये एक धमाका कर सकते हैं बॉलीवुड के अंदर। पर लोग इनको सिर्फ एक कॉमेडियन की नज़र से देखेंगे और रोल भी उनको ऐसे ही ऑफर किए जाएंगे। ओवरऑल इस ट्रेलर की अगर मैं बात करूं तो एक कॉमेडी जॉनर की मूवी होने वाली है जिसके अंदर से कॉमेडी ही नदारद है। इसके अंदर सिर्फ आपको एवरेज वन लाइनर सुनने को मिल रहे हैं, ठीक ठाक से कॉमेडी पंचेस हैं जो आपके चेहरे पर शायद ही हंसी लेकर आए, मुस्कान थोड़ी बहुत आपके चेहरे पर आ जाएगी।
पूरे ट्रेलर के बाद देखने के बाद मैं यही कहूँगा कि इस ट्रेलर को देखने के बाद मैं डिसअपॉइंट हुआ हूँ और ट्रेलर ही जब मुझको कोई खास नहीं लगा तो फिर फिल्म से क्या उम्मीद की जाए। मूवी आएगी 11 नवंबर को थिएटर्स में, तो खैर देखते हैं कि मूवी कैसी रहती है। बाकी ट्रेलर देखने से मुझको यही लग रहा है कि बॉलीवुड की तरफ से एक और फ्लॉप मूवी निकल कर आने वाली है। खैर आप लोग बताइए, अगर ये ट्रेलर आपने देखा है mister mummy का ट्रेलर आपको कैसा लगा है, अपनी राय कमेंट बॉक्स के अंदर जरूर शेयर करें। खैर आज की वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो इसको प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर हिट कर दे ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचती रहे। और अगर ये वीडियो आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो वहां पर भी लाइक, शेयर और फॉलो जरूर करें ताकि जब भी फेसबुक पर कोई वीडियो डालूं आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो अभी चलता हूं, मिलूंगा फिर किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखना।